तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर Ahuja का न्यू एम्पलीफायर जो कि क्लास डी एम्पलीफायर है। और एक भाई का कमेंट भी आया था कि Ahuja X D A सात हज़ार दो प्राइस अभी का। तो ये सारी चीज़ जो है यहाँ पर कमेंट आता रहता है न्यू न्यू, तो आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। फिलहाल आज के वीडियो में हम बात करेंगे Ahuja का Xda7002 amplifire के बारे में, जो कि ये एम्पलीफायर क्लास डी एम्पलीफायर है और काफ़ी लाइट वेट एम्पलीफायर है, मतलब काफ़ी कम वजन है एम्पलीफायर में। आप काफ़ी इजीली इसको उठा करके कहीं भी कैरी कर सकते हैं, ले जा सकते हैं या फिर रख सकते हैं। यहाँ पर इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि Ahuja का Xda7002 amplifire, इसका प्राइस कितना होगा, मार्केट प्राइस। साथ ही साथ हम बात करेंगे इस वीडियो में कि इसका कितना हमें पावर देखने को मिल जाता है, इसका डैम्पिंग फैक्टर कितना है, ये सारी जानकारी इस वाले वीडियो में हम देखेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे इस वाले एम्पलीफायर में हम कितने वाट का बेस हम यूज़ कर सकते हैं, दो बेस या फिर चार बेस। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock चैनल। सो जैसा कि आप देखेंगे Ahuja का एम्पलीफायर यहाँ पर काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर आपको फ्रंट फेस से देखने को मिल जाता है और ये न्यू लॉन्च एम्पलीफायर है, जैसा कि आपको पता है dual channel class D amplifier है और इसका मॉडल नंबर है Xda7002। Amplifire आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा डुअल चैनल एम्पलीफायर हमें देखने को मिलता है, जिसमें कि आप देखेंगे फ्रंट फेस में तो आपको या मतलब हवा के लिए, एयर पास के लिए जगह दिया हुआ है दोनों साइड। साथ ही साथ यहाँ पर चैनल ए और चैनल बी के लिए अलग-अलग हमें गेन नॉब्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पर अलग-अलग लाइट इंडिकेशन भी देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कि प्रोटेक्ट, टेम्परेचर, क्लिप, सिग्नल और यहाँ पर फॉल्ट का भी देखने को मिल जाता है, जो कि चैनल ए और चैनल बी के लिए अलग-अलग हमें लाइट इंडिकेशन देखने को मिल जाता है। वहीं हमें हैंडल भी एम्पलीफायर में देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करते हैं एम्पलीफायर के बैक पैनल में, तो बैक पैनल में आप देख सकते हैं फ़ैन, पावर केबल, साथ ही साथ यहाँ पर कुछ सिलेक्टर स्विच हमें देखने को मिल जाते हैं। इस वाले एम्पलीफायर में हमें फ्यूज़ भी देखने को मिल जाता है, मतलब सभी एम्पलीफायर्स में फ्यूज़ होते हैं। और हम बात करेंगे यहाँ पर Ahuja का Xda7002 amplifire का स्पेसिफिकेशन। तो इस वाले एम्पलीफायर का जो स्पेसिफिकेशन रहेगा वो कुछ इस टाइप से है, जो कि एट ओम्स के ऊपर तेरह सौ पचास वाट का पर चैनल आउटपुट हमें एम्पलीफायर निकाल के दे देता है और फोर ओम्स के ऊपर यहाँ पर दो हज़ार चार सौ वाट का पर चैनल आउटपुट हमें एम्पलीफायर निकाल के दे देता है। अगर हम टू ओम्स के बारे में बात करेंगे तो एम्पलीफायर टू ओम्स के ऊपर जो है रिकमेंडेड नहीं है, मतलब ये एम्पलीफायर टू ओम्स के ऊपर आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स अगर हम बात करें तो फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स यहाँ पर बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस किलो हर्ट्ज तक का ये फ्रिक्वेंसी सपोर्ट कर लेता है, मतलब हम इस वाले एम्पलीफायर को सभी फ्रिक्वेंसी में यूज़ कर सकते हैं। लो पास फिल्टर भी हमें देखने को मिल जाता है, जो कि एम्पलीफायर का बैक पैनल में आपको देखने को मिलेगा। लो पास फिल्टर में आपको अस्सी हर्ट्ज़ और यहाँ पर एक सौ बीस हर्ट्ज़ का दोनों ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर हम बेस में अगर हम मान लीजिए कि अगर हमें वाइब्रेशन, आप काफ़ी अच्छा वाइब्रेशन हमें निकालना है तो हम लो पास फिल्टर को 80 हर्ट्ज़ में करके चला सकते हैं, जिससे कि हमें काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन मिलेगा। और अगर हमें वाइब्रेशन प्लस पंच चाहिए तो हम लो पास फिल्टर को 120 हर्ट्ज़ में करके चलाएंगे, जिससे कि हमें पंच और वाइब्रेशन भी दोनों मिलता रहे। अगर डैम्पिंग फैक्टर की बात करेंगे तो एम्पलीफायर का डैम्पिंग फैक्टर हमें 1000 देखने को मिलता है। और यहाँ पर पावर कंजप्शन के बारे में बात करेंगे तो रेटेड पावर कंजप्शन यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा 5500 वाट 220 से 240 वोल्ट के अंदर। तो एम्पलीफायर का जो हमें लाइट देना है, जो करंट आप देंगे, एसी वोल्टेज देंगे, वो हमें 220 से लेकर के 240 वोल्ट के अंदर जो है हमें इसका वोल्टेज रखना है, जो कि 50 से 60 हर्ट्ज़ के आसपास में इसका जो फ्रीक्वेंसी रहेगा वो हमें देखने को मिल जाएगा। मतलब हमें फ्रीक्वेंसी जो है वो 50-60 हर्ट्ज़ का देना है। वेट के बारे में बात करेंगे तो वेट हमें 22 किलो 100 ग्राम का ये एम्पलीफायर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी लाइट वेट एम्पलीफायर है, मतलब काफ़ी कम वजन वाला एम्पलीफायर है। आप इसे मतलब एक छोटा सा मतलब 10-12 साल का बच्चा भी इसको उठा सकता है। अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर इसमें टोराइडल ट्रांसफार्मर के साथ पावर सप्लाई हमें देखने को मिल जाता है। अगर हम साइज़ के बारे में बात करें तो एम्पलीफायर का जो साइज़ है वो compact two U size amplifier देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर छोटा साइज होता है, जो कि आप अगर आप बड़ा एम्पलीफायर देखेंगे तो वो थ्री you size में आता है और ये हमें टू you size में देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट हो जाता है, मतलब छोटा हो जाता है एम्पलीफायर और कहीं भी आप जो है काफ़ी इजीली इसको रख सकते हैं। अगर हम बात करेंगे तो ये बी I S approved है, जो कि गवर्नमेंट के तरफ से ये एम्पलीफायर्स वगैरह जो है चेक होकर के आते हैं, मतलब बी I S approved जो रहता है वो एम्पलीफायर्स काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। और हम बात करेंगे तो ये हमारा Ahuja का इंडियन ब्रांड एम्पलीफायर है, जो कि भरोसेमंद एम्पलीफायर होता है। Ahuja का कोई भी ब्रांड आप देखेंगे, कोई भी स्पीकर, कोई भी मतलब कोई भी प्रोडक्ट आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा खासा हेवी हमें देखने को मिल जाता है। और Ahuja ने पहली बार अभी फर्स्ट टाइम जो है वो क्लास डी amplifire लॉन्च किया है, जो कि Ahuja का XDA7002 amplifire है। और इस एम्पलीफायर के साथ साथ जो है आने वाले समय में हो सकता है काफ़ी अच्छे अच्छे एम्पलीफायर्स Ahuja जो है लॉन्च करने वाली है। फिलहाल हम बात करेंगे Ahuja XDA7002 amplifire का प्राइस कितना होगा, साथ ही साथ हम बात करेंगे इसमें लोड हम कितना डालेंगे, मतलब Load Calculation हम कैसे करेंगे। तो प्राइस के बारे में बात करेंगे तो प्राइस अप्रोक्सीमेटली रहेगा, प्राइस पाँच हज़ार रुपये के आसपास अप डाउन हो सकता है। तो एम्पलीफायर का प्राइस अस्सी हज़ार के आसपास में मार्केट में आपको देखने को मिल जाएगा। प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है, जैसे कि अस्सी हज़ार या फिर पचासी हज़ार, थोड़ा बहुत अप डाउन प्राइस आपको देखने को मिलेगा मार्केट में।
और अगर आपने ये amplifire ले लिया है या फिर अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपके मार्केट में क्या प्राइस है वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा, जिससे कि हमारे भाइयों को पता चल सके और amplifire आपका कैसा चल रहा है वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं वीडियो के आगे और बात करते हैं Ahuja Xda7002 amplifire में हम कितने वाट का बेस चला सकते हैं। तो इस amplifire को अगर आप लेते हैं तो बेस के लिए आप लीजिए जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। तो जैसे कि अगर हम बात करेंगे दो बेस के ऊपर, तो दो बेस अगर आप चलाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सिंपली Ahuja का तेरह सौ वाट का जो स्पीकर आता है वो स्पीकर आप इसमें पर चैनल एक एक स्पीकर, मतलब सिंगल वाले दो बेस हम एक एक बेस एक एक चैनल में हम लगा सकते हैं, जिससे कि हमें काफ़ी अच्छा बेस मिल जाएगा। आपको low pass filter back panel में देखने को मिल जाता है, तो उस हिसाब से आप जैसा आपको साउंड चाहिए, मतलब जैसा आपको बेस चाहिए उस हिसाब से आप लो पास फिल्टर को सेलेक्ट करें। वहीं पर अगर हम बात करेंगे तो अगर अदर ब्रांड का स्पीकर हम चलाना चाहते हैं तो हम इसमें पर चैनल एक एक स्पीकर पंद्रह सौ वाट तक का चला सकते हैं, जिससे कि हमें काफ़ी अच्छा बेस, काफ़ी अच्छा पंच, काफ़ी अच्छा वाइब्रेशन मिल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम amplifire में नहीं होगा। अगर हम बात करेंगे चार बेस के ऊपर, तो चार बेस अगर हम चलाना चाहते हैं इस amplifire में तो हम यहाँ पर बारह सौ वाट का चार स्पीकर कोई भी ब्रांड का चला सकते हैं, जिसमें कि कोई भी वॉइस कॉइल हो सकता है, या तो चार इंच या साढ़े चार इंच या फिर पाँच इंच। हालांकि बारह सौ वाट में साढ़े चार इंच वॉइस कॉइल में स्पीकर नहीं आता है, लेकिन आपको पाँच इंच वॉइस कॉइल में हज़ार वाट या फिर बारह सौ वाट के स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं कोई कोई ब्रांड में। तो आप उस टाइप के स्पीकर इसमें चार स्पीकर चला सकते हैं, जो कि इसका कनेक्शन रहेगा पैरेलल कनेक्शन, और एक चैनल में हम दो स्पीकर लगाएंगे और दूसरे चैनल में भी दो स्पीकर लगाएंगे, जिससे कि हमारा amplifire फोर ओम्स के ऊपर रन होगा। और अगर हम बात करेंगे Ahuja का ही तेरह सौ वाट का स्पीकर हम इसमें चला पाएंगे या नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि आप Ahuja का तेरह सौ वाट का भी स्पीकर चला सकते हैं, क्योंकि चौबीस सौ वाट फोर ओम्स के ऊपर आउटपुट मिल जाता है, तो इतना काफ़ी है आपके बेस के लिए, जो कि तेरह सौ वाट का चार स्पीकर के लिए काफ़ी है। तो आप काफ़ी इजीली चला सकते हैं, क्योंकि इसका डैम्पिंग फैक्टर भी हमें काफ़ी तगड़ा देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देखेंगे तो Ahuja का जितने भी एलेक्सा सीरीज़ एम्पलीफायर्स आए थे या फिर लॉन्च हुए थे, तो उन सभी में डैम्पिंग फैक्टर आपको कम देखने को मिल रहा था। लेकिन अभी Ahuja ने जो Xda7002 amplifire launch किया है, जो कि क्लास डी amplifire है, और इस amplifire का जो डैम्पिंग फैक्टर है वो काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिल जाता है। मतलब अभी तक के Ahuja के जितने भी मॉडल्स हैं एम्पलीफायर्स के, उनसे सभी से इसका डैम्पिंग फैक्टर काफ़ी ज़्यादा है, जिससे कि हमें काफ़ी अच्छा वाइब्रेशन, काफ़ी अच्छा पंच हमें देखने को मिल जाएगा, मतलब सुनने को मिल जाएगा। तो कुछ इस टाइप से Ahuja का Xda7002 amplifire का डिटेल्स होता है, जिसमें कि मैंने आपको बताया इसका प्राइस, स्पेसिफिकेशन, Load Calculation, सारा चीज़ मैंने आपको बता दिया है।
तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड वीडियो को लाइक Share और चैनल को लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए फिर आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।